Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. And if that mockingbird don't sing.
Hello friends, welcome to SH Fashion World. आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ, जैसा कि आप देख भी रहे हो यहाँ पर कि रेगलन जो नेक है वो हम किस तरह से बनाते हैं। जैसे Reglan sweater ये मैं बना, बनाई हूँ तो इसका मैंने वीडियो पहले ही अपलोड कर दिया है। ये डिज़ाइन मैंने किस तरह से डाला है, रेगलन कट किस तरह से देना है और बॉर्डर मैंने किस तरह से डाला हुआ है। स्वेटर में मैंने कितने फंदे डाले थे, चार साल के बच्चे को मैं बना रही हूँ, चार से पाँच साल के बच्चे को आराम से स्वेटर आ जाएगी। तो कितने फंदे डालने हैं और किस तरह से हमने सेट करना है, सब कुछ ये मैं पहले ही आपको बता चुकी हूँ। सो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी रेगलन जो नेक है वो हम किस तरह से बनाते हैं। तो उसके लिए देखिए मैंने इसको पहले से ही बिछा के रखा हुआ है, आपको किस तरह से डालनी है ये सिलाई के अंदर इसको मैं बताऊंगी आपको। जैसे दो सिलाई में भी आप ये गला बना सकते हो, आप इसको चार सिलाई में भी बना सकते हो। तो इस तरह से सर्कुलर नीडल, वायर वाली नीडल अगर आपके पास है तो आप उसमें भी इसको बना सकते हो। तो सबसे पहले आपको बता दूं मैंने किस तरह से रखा हुआ है। ये देखिए मेरा बैक का पार्ट है, ये मेरी बाजू है, ये मेरा फ्रंट का पार्ट है और ये भी बाजू है। तो अब यहाँ पर देखिए मेरे बैक के पार्ट में है थर्टी सिक्स स्टिचेस, फ्रंट के पार्ट में भी मेरे थर्टी सिक्स स्टिचेस हैं और जो मेरी बाजू है उसमें है थर्टी फंदे और यहाँ पर भी थर्टी फंदे हैं। तो टोटल मेरे पास है यहाँ पर वन थर्टी टू स्टिचेस सारे, और मुझे नेक के लिए चाहिए वन हंड्रेड फाइव, मतलब एक सौ पाँच फंदे मुझे अपने गले के लिए रखने हैं। और वूल मेरी नॉर्मल सी वूल है जिसे मैंने दस नंबर की सिलाई से बनाया हुआ है, और जब हम गला बनाएंगे तो इसको हम बनाएंगे ग्यारह नंबर की सिलाई से। तो देखिए अब हम किस तरह से एक सौ पाँच फंदे रखेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर मेरे हो रहे हैं वन थर्टी टू स्टिचेस। हम क्या करेंगे, थोड़े से फंदे बाजू में घटा लेंगे और थोड़े से फंदे हम दोनों बाजू में घटा लेंगे और थोड़े से फंदे हम यहाँ पर दो फ्रंट और बैक के पार्ट में ये घटा लेंगे। तो फिर हम इनको, फिर हमारे ये फंदे एक सौ पाँच रहने चाहिए। जैसे हमने यहाँ पर रख लिए इक्कीस इक्कीस फंदे बाजू में रख लिए, यहाँ पर घटा देंगे और इक्कीस इक्कीस फंदे हम यहाँ पर रख लेंगे और यहाँ पर हम रख लेंगे जैसे इकतीस या बत्तीस बत्तीस फंदे हम यहाँ पर रख लेंगे। तो जब हम देखिए इकतीस इकतीस फंदे हम यहाँ पर फ्रंट और बैक के पार्ट में रख लेंगे और यहाँ पर इक्कीस इक्कीस फंदे रख लेंगे, या इस तरह से आप इनको डिवाइड कर सकते हो, तो हमारे पास यहाँ पर एक सौ पाँच फंदे ये हो जाएंगे।
तो अब किस तरह से डालना है नीडल में वो आप देख लीजिए। अगर आप चार सिलाई में बनाना चाहते हो इसको तो आपके पास ही ऐसी डबल पॉइंटेड नीडल होनी चाहिए। अगर आप दो सिलाई में ही बनाना चाहते हो तो फिर आपको ये सारे जो है वो दो सिलाई में ट्रांसफ़र करने पड़ेंगे। वो वाला गला फिर आपको बाद में सिलना पड़ता है और जब हम चार सिलाई में इसको बनाते हैं तो आपको गले में गले को सिलने की ज़रूरत नहीं होती, या आप बाहर वाली सिलाई में बनाते हो तब भी आपको गला सिलने की ज़रूरत नहीं होती है। तो अब डालना किस तरह से, सिलाई में आप किस तरह से डालोगे, जैसे दो सिलाई में बना रहे हो तो ये आपको ट्रांसफ़र करने पड़ेंगे एक सिलाई में और दूसरी सिलाई से आप बनाओगे, या चार सिलाई में भी बनाते हो तो किस तरह से आप बनाओगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पर मेरी बाजू है, इस बाजू के फंदे हम डालेंगे। सबसे पहले बाजू डालेंगे, उसके बाद हम बैक का पार्ट यहाँ पर डालेंगे, उसके बाद फिर से बाजू डालेंगे और फिर हम फ्रंट का पार्ट डालेंगे। या आप चाहे तो देखिए पहले फ्रंट का पार्ट डाल लीजिए, फिर बाजू डाल लीजिए, फिर बैक का पार्ट डालिए, फिर फिर से बाजू डालिए। इस तरह से भी आप डाल सकते हो। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से हमने डालना है। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको डाल के बताती हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पर बाजू डाल रही हूँ और ये हमारी राइट साइड ही होनी चाहिए। सबसे पहले हम यहाँ पर बाजू डालेंगे। ये मेरे बाजू के सारे फंदे मैं यहाँ पर ट्रांसफ़र कर लूँगी इसी सिलाई में। तो देखिए मैंने यहाँ पर बाजू डाल लिया। अब मैं बैक का पार्ट डालूंगी। बैक के पार्ट के सारे फंदे हमने इसके अंदर शिफ्ट करने हैं। जब आप दो सिलाई में बना रहे हो तब भी आपने इसी तरह से शिफ्ट करने हैं। इस तरह से शिफ्ट कर लिया। तो देखिए बैक के पार्ट के सारे फंदे मैंने यहाँ पर डाल लिए हैं। अब हम डालेंगे फिर से बाजू। अब बाजू के फंदे फिर से यहाँ पर डालेंगे और अब हम डालेंगे फ्रंट का पार्ट। तो ध्यान आपने ये रखना है जब भी आप डाल रहे हो आपकी राइट साइड, राइट साइड ही सारी देखिए इस तरह से राइट साइड है तो राइट साइड से ही आपने डालने हैं। जैसे मेरी इस तरफ को देखिए ये, आ, ये राइट साइड आ रही है तो मैं इधर से ही डालना स्टार्ट करूंगी। तो राइट साइड आपकी बाहर की तरफ को आनी चाहिए। मैंने सारे ट्रांसफ़र कर लिए हैं ये। तो फिर से आपको एक बार बता देती हूँ क्या क्या हमने डाला। देखिए सबसे पहले हमने डाली थी यहाँ पर बाजू, ये देखिए बाजू डाली थी। उसके बाद हमने बैक का पार्ट डाला, फिर फिर से बाजू डाली और फिर हमने फ्रंट का पार्ट डाला। तो अब उसके बाद देखिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ये हमारी रॉन्ग साइड आ रही है, तो रॉन्ग साइड से हमने यहाँ पर मैं धागा ज्वाइन कर रही हूँ क्योंकि मेरे पास यहाँ पर धागा नहीं है, तो मैं यहाँ पर धागा ज्वाइन करूँगी। इस तरह से हमने धागे को ज्वाइन करना है। यहाँ पर पहला फंदा सीधा बना लिया, उल्टा बना लिया, क्योंकि रॉन्ग साइड है तो ये हम रॉन्ग साइड और फंदे हम यहाँ पर कम करने हैं। हमने 105 फंदे गले के लिए रखने हैं। जब आपके पास बड़े हुए फंदे हो तो आप इस तरह से कम कर, कर, कर सकते हो। अगर आपके पास पूरे बच रहे हैं तो फिर आपने ऐसे ही कंटिन्यू करना है, जैसे भी आप बॉर्डर बनाना चाहते हो। जैसे देखिए मैंने यहाँ पर एक सीधा एक उल्टा का बनाया है, तो मैं इसी तरह से बनाऊंगी। और ऊपर मैंने बीच में देखिए ब्लैक कलर की दो रो बनाई है, जो मैंने आपको बना बनाना सिखा दिया है ये वाला बॉर्डर, तो मैं इसी तरह से इसको बनाऊंगी। तो पहले आपको बता देती हूँ। देखिए पहला फंदा उल्टा बनाया, फिर एक और फंदा मैं यहाँ पर उल्टा बनाऊंगी, फिर उसके बाद देखिए दोनों दो फंदों का हमने एक साथ दो का एक कर लेना है। एक फंदा मेरा यहाँ पर कम हो गया, फिर फिर से एक दो तीन, फिर फिर से दो फंदों का एक फंदा करूंगी। दो फंदे हमारे यहाँ पर कम हो गए, फिर एक दो तीन, फिर फिर से दो फंदों का एक फंदा करूंगी, एक दो तीन, फिर फिर से दो फंदों का एक फंदा बनाना है। इसी तरह से हम ये सारी फंदे कम करेंगे। जो भी हमारे एक्स्ट्रा फंदे हैं, हमारे पास सिर्फ 105 फंदे रहने चाहिए। ये देखिए इस तरह से तीन चार, यहाँ पर मैं चार फंदे मैंने बनाए, फिर दो का एक कर लिया। फिर देखिए एक दो तीन, इस फंदे को हमने टाइट रखना है थोड़ा, देखिए इस तरह से टाइट रखेंगे। अब नेक्स्ट देखिए जो यहाँ पर हमारी बाजू है, ये हमारा फ्रंट का पार्ट है, बाजू है, तो अब इसको भी हमने इसके साथ ज्वाइन करना है। तो जब आप ज्वाइन करोगे यहाँ पर इसके साथ, तो आपने थोड़ा सा टाइट इसको रखना है। ये देखिए तो इस तरह से, क्योंकि इसके साथ हम इसको ज्वाइन करेंगे तो ये हमने थोड़ा सा टाइट फिर रखना है। तो बाजू के फंदे भी हमने यहाँ पर कम करने हैं। तीन, मैं दो का एक कर लूंगी, फिर तीन फंदे बनाऊंगी, एक दो तीन, फिर दो का एक कर लूंगी। इसी तरह से आपने बनाना है पूरा ये ये पूरी रो उल्टी हुई बनाते जाना है और साथ में आपने फंदे भी कम करते जाना है। ध्यान रखना है आपके पास सिर्फ 105 फंदे ही रहने चाहिए। इसी तरह से हम ये पूरी रो बना लेंगे।
तो अब यहाँ पर देखिए मैंने सारे फंदे इसके अंदर डाल लिए हैं, ये देखिए। और यहाँ पर मेरे पास 105 फंदे रह गए हैं। मैंने फंदे यहाँ पर कम किए तो अब मेरे पास गले के लिए सिर्फ 105 फंदे रह गए हैं। अब हम इसी सिलाई से देखिए बनाएंगे, एक फंदा सीधा एक उल्टा, इस तरह से बनाएंगे इसको। क्योंकि मैंने नीचे बॉर्डर इस तरह से डाला है तो यहाँ पर भी मैं इसी तरह से बनाऊंगी, एक फंदा सीधा और एक उल्टा, इस तरह से मैं बॉर्डर इसका बनाऊंगी। आपने जिस भी तरह से बॉर्डर डाला हो वैसे ही आपको कंटिन्यू करना है। और इसकी कितनी रो हमने इसी तरह से बनानी है, एक फंदा सीधा एक उल्टा, इसकी बनानी है लगभग ट्वेंटी टू ट्वेंटी टू रोज़ या ट्वेंटी फाइव रोज़ तक आप इसी तरह से बना लोगे। जब आपका देखिए आधा हो जाएगा ये, जैसे अगर आप ट्वेंटी रोज़ डाल रहे हो तो लगभग नाइन्थ और टेंथ रो आपने ये ब्लैक कलर से फिर बना लेनी है। नाइन्थ और टेंथ रो ब्लैक कलर से बनानी है, दो रो, एक फंदा सीधा एक उल्टा, इसी तरह से जैसे मैंने यहाँ पर बनाई हुई है। तब फिर क्योंकि हमारा ये डबल आएगा तो फिर आपका ये इस तरह से दिखेगा, ऊपर इस तरह से डबल आएगा अंदर की तरफ को, तो फिर हमारा ये वाली पट्टी ऊपर की तरफ को इस तरह से दिखेगी। तो इसी तरह से देखिए आप बना लीजिए इसकी, एक फंदा सीधा एक उल्टा, इस तरह से आपने बना लेनी है इसकी लगभग ट्वेंटी रोज, या मैं आपको बता दूंगी मैंने आगे कितनी इसकी रोज बनाई है। ये 105 फंदे अब हमने इन्हीं सर्कुलर नीडल से बनाने हैं, एक फंदा सीधा एक उल्टा। तो यहाँ पर देखिए मैंने अपना नेक बना लिया है, थोड़ा सा मुझे बनाने को रहा है, बट एक बात मैं आपको बताना भूल गई। जैसे आप सर्कुलर में निट, निटिंग कैसे करोगे, जैसे इस तरह से आप सर्कुलर नीडल होगी, क्योंकि उससे पहले मैंने आपको मैंने सर्कुलर नहीं की थी, जो एक रो मैंने डाली वो मैंने ऐसे ही डाली थी, क्योंकि उसमें हमने सिर्फ दो का एक दो का एक किया था। और अब देखिए जैसे हमने एक राउंड कंप्लीट कर लिया, एक पूरी हमने सिलाई डाल दी, उसके बाद हमने क्या करना है, जैसे सर्कुलर नीडल सर्कुलर नीटिंग जब हम करेंगे इस तरह की वायर वाली नीडल से, तो उसके लिए देखिए हमने ये फंदे फिर आपने पूरी रो बना ली, उसके बाद हमें ये फंदे इस तरह से फैलाने पड़ेंगे। जो तार है आपकी वायर है पीछे, उसमें आपके ये सारे फंदे आ जाएंगे। तो उसके बाद यहाँ से देखिए अब हम यहाँ से इस तरह से निटिंग नहीं करेंगे, दोबारा हमने इस साइड से निटिंग नहीं करनी है, हमने सीधा ही इसको इस तरह से बनाते जाना है राउंड में, तभी फिर ये गोल आएगा और इसको सिलाई करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो उसके लिए देखिए हमने ये वायर में फंदे ट्रांसफर कर लिए। अब अगर आपकी वायर लंबी पड़ रही है, देखिए इस तरह से जब लंबी पड़ रही है तो सेंटर से आप कहीं से भी यहाँ से थोड़ी सी वायर आप खींच लीजिए। ये देखिए इस तरह से हम इसको खींच लेंगे तो बहुत ही आसानी से ये खिंच जाती है इस तरह से। अब ये वाले फंदे हमने सिलाई में ट्रांसफर करने हैं। देखिए इस तरह से हम सिलाई में डालेंगे तो ये भी बहुत ही इजीली आपके फंदे आ जाते हैं।
इस तरह से डालेंगे सिलाई के अंदर और हम इसको सर्कल में ही निटिंग करते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से हमने करते जाना है। जैसे एक राउंड मेरा पूरा कंप्लीट होगा यहाँ तक, तो हमने यहाँ फिर ये फंदे, ये वाले फंदे इस सिलाई में ट्रांसफर करते जाना है। ये देखिए इस तरह से, और सेम वैसे ही हम बनाते जाएंगे, एक फंदा सीधा एक उल्टा। ये देखिए इस तरह से मेरा सीधा फंदा था लास्ट वाला, तो इसको उल्टा बनाएंगे, एक सीधा एक उल्टा, इस तरह से हम इसको बनाते जाएंगे। और जब आपके फंदे देखिए ये एक्स्ट्रा हो, ये हो जाएं, जब इसमें ज़्यादा बढ़े बढ़ने लगे फंदे, तो आप इनको इस तरह से सरका सकते हो पीछे। जैसे आपको लगे कि यहाँ पे टाइट हो रहा है तो आप इन फंदों को इस तरह से पीछे भी सरका सकते हो और इधर वाले फंदे आपको इस तरह से आगे डालते जाना है। तो सारा हमने ये नेक अपना बना करके इसी तरह से कंप्लीट करना है। मैं ऑलमोस्ट बना, मेरा ऑलमोस्ट होने वाला है, तो मैं बताती हूँ आपको टोटल कितनी रोज मैंने डाली है। तो अब यहाँ पर देखिए मैंने अपनी नेक की बुनाई पूरी कर ली है और इसकी जो टोटल रोज हैं देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक मैंने बनाई है टोटल ये 26 रोज। ये देखिए 26 रो मैंने डाली है। और जब मैंने यहाँ पर देखिए ये दो रो इसकी ब्लैक कलर की भी डाली है सेंटर से, जब सेंटर से दो रो पीछे मैंने इसकी यहाँ पर ये ब्लैक कलर की रोज डाली है, क्योंकि जब हम इसको देखिए फोल्ड करेंगे अंदर की तरफ, ये मैं आपको अभी बताऊंगी, तो ये फिर इस तरह से हमारी ये ब्लैक थोड़ा सा इस तरह से दिखेगी। तो अब पूरा होने के बाद जहां से आपने देखिए स्टार्ट किया था वहां पर आपको मार्कर लगा के रखना है। नीचे आप मार्कर लगा लीजिए या कुछ भी लगा लीजिए, तभी आपको पता चलेगा कि यहाँ पर यहाँ से आपने स्टार्ट किया था तो ये वहीं पर ही आपका खत्म होना चाहिए एक ही पूरा राउंड। ठीक है, अब हम इसको घटाना स्टार्ट करेंगे। पूरे फंदे अब हम बंद करेंगे। तो बंद करने के लिए देखिए इस तरह से करेंगे, आप इस तरह से भी घटा सकते हो, एक सीधा धागा आगे एक उल्टा, और सीधे फंदे को इसके ऊपर से उतार देंगे। और जब आप इस तरह से करोगे तो आपने ध्यान रखना है कि आपके ये जो फंदे हैं वो लूज घटने चाहिए, क्योंकि उससे फिर आपका गला टाइट नहीं बनेगा। इसलिए आपको ये लूज लूज घटाने हैं। ये फंदे आपको इस तरह से पहले ट्रांसफर कर लीजिए इनको, ये देखिए फिर से अब जो सीधा फंदा आ रहा है उसको सीधा बनाना है और पीछे वाला फंदा इसके ऊपर से उतार देना है। जो उल्टा फंदा आ रहा है उसको उल्टा बनाना है और पीछे वाला फंदा इसके ऊपर से उतार देना है। इस तरह से धागा आगे, सॉरी पीछे सीधा फंदा है तो इसको सीधा बनाएंगे और पीछे वाला फंदा इसके ऊपर से उतार देंगे। और थोड़े लूज लूज देखिए इस तरह से हमने ये पूरे फंदे बंद कर देने हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने पूरा ये बंद करके कंप्लीट कर लिए हैं। देखिए यहाँ पर लास्ट फंदा है तो इसको हमने इस तरह से धागे को निकाल लेना है। अब देखिए धागे को मैंने कट कर लिया। अब हम इसको देखिए इस तरह से अंदर की तरफ को फोल्ड करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने इसको अंदर की तरफ को फोल्ड करना है। ये मेरी राइट साइड है बाहर की तरफ को, तो इसको हम इस तरह से अंदर की तरफ को फोल्ड कर देंगे। इस तरह से फोल्ड कर दिया। और देखिए यहाँ से हमने बनाना स्टार्ट किया था, ये आपको दिख जाएंगे। तो अब यहाँ से हमने इसकी स्टिचिंग करना स्टार्ट करनी है। इसको राउंड में हमने सिलना है, रॉन्ग साइड से हम इसको सिलाई करना, रॉन्ग साइड से। तो देखिए यहाँ से हम इसकी स्टिचिंग करना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले तो हम सुई में धागा डाल लेंगे। ये देखिए इस तरह से पहले हम यहाँ से नीचे से एक पकड़ेंगे धागा, देखिए इस तरह से पकड़ेंगे और फिर यहाँ से ऊपर से देखिए, और रॉन्ग साइड से देखिए हमने इसकी स्टिचिंग करनी है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और जब आप इसको सिलाई भी करोगे तो एकदम लूज लूज आपने इसकी सिलाई करनी है ताकि हमें ये स्वेटर टाइट ना हो। देखिए इस तरह से हम इसकी सिलाई करेंगे। एक धागा हम ऊपर से पकड़ेंगे और एक नीचे से, और जो भी आपके एक्स्ट्रा धागे अगर होंगे कहीं देखिए जैसे इस तरह से, तो इनको आपने अंदर डाल देना है। देखिए इस तरह से हम इसकी सिलाई करेंगे। बिल्कुल लूज लूज आपने इसको टाइट नहीं रखना है, वरना फिर आपका गला टाइट हो सकता है। तो आपने लूज लूज इसकी स्टिचिंग करनी है। इस तरह से हम इसको पूरा सिलाई करेंगे। सो, इस तरह से देखिए मैंने इसकी सिलाई यहाँ पर कर ली है और हमने अपना Round neck बना करके तैयार कर लिया है। देखिए इस तरह से आएगा हमारा ये गला, कितना ब्यूटीफुल बन रहा है ये देख लीजिए। और ये देखिए इससे मैंने एक्स्ट्रा दो सिलाइयाँ इसीलिए डाली थी क्योंकि यहाँ पर ऊपर हमारी ये ग्रीन रह जाएगी और नीचे जैसे देखिए ये हमारी आएगी इस तरह से।
तो ये देखिए, और अंदर से इसकी सिलाई भी देख लीजिए। अब ये लूज हम इसीलिए सिलते हैं क्योंकि जब हम पहनेंगे देखिए इस गले के नेक को, तो फिर इस तरह से ये फिर आपका टाइट नहीं होगा, वरना जब सिलाई आपने दी होगी टाइट टाइट तो फिर ये टाइट हो जाएगा इस तरह से। फिर ये जब हम इसको पहनेंगे तो इस तरह से ये खुल जाएगा। तो इसीलिए हम इसकी सिलाई अंदर से लूज करते हैं। और इस तरह से देखिए हमारा ये राउंड नेक एकदम परफेक्ट राउंड शेप जिसे बोलते हैं, उस तरह से हमारा ये नेक बनकर तैयार हो गया है। सो आई होप आपको मेरा ये ट्यूटोरियल हेल्पफुल रहा होगा। अब इससे आगे आने वाली वीडियो में मैं आपको बताऊंगी रेगलन में हम किस तरह से सिलाई करते हैं। देखिए स्वेटर की बाजू और इसको किस तरह से हम सिलते हैं राइट और रॉन्ग साइड से दोनों तरफ से, तो उस वीडियो को देखना मत भूलिएगा। और इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको फिर भी कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हो। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।